उस बेवस्था के खिलाप है जिसे बहतर बनाने का भडोसा मिलने के बाद ही हमने सत्ता का परिवर्तन किया था लेकिन सत्ता पर काविज लोगों ने बेवस्थाओं को बहतर बनाने की बजाए उसे बदतर होते हालात में छोड़ दिया अगर ऐसा नहीं होता तो कटिहार के कदवा में पिछले दिनों एक इंजेक्शन ना होने की वज़ह से एक बच्ची की जान ना जाती एक पिता की लाड़ी ना मरती बीते बुधवार को कटिहार के कदवा में एक बच्ची को साप ने डस लिया बच्ची के परिजन उससे लेकर कदवा इस्थित सरकारी अस्पताल लेकर गए लेकिन बदनियती और बदिंतजामी का आलम देखिए इस अस्पताल में साप के जहर से लड़ने वाली महत्पूर्ण इंजेक्शन उपलब नहीं थी लिहाजा साप के डंस की सिकार बच्ची को उसके परिजन कदवा से कटिहार के सदर अस्पताल के लिए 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 लेकिन रास्ते में ही साप के जहर ने बच्ची को मौत के आगोस में ले लिया कदवा के सरकारी अस्पताल के डॉक्टर यह कहकर अपनी जिम्मेदारी से पलरा ज़ाड लिए किसाम के काटने के बाद दी जाने वाली महत्पूर्ण इंजेक्शन अस्पताल में मौजूद नहीं है तो वो क्या करेंगे और कहां से देंगे सरकारी अस्पतालों की लापरवाही यहीं खट नहीं होती कटिहार के सदर अस्पताल की इस्थिती और भी बदतर सावित हो रही है सदर अस्पताल में आए एक रोगी डॉक्टरों से मिन्नते करता रहा कि उसके परिजन का ओपरेशन कर दिया जाए पर डॉक्टरों ने उसकी एक न सुनी डॉक्टरों को ऐसा कहनी की वजह जब आप जानेंगे तो आपको कटिहार के सदर अस्पताल के विवस्था पर गुसा भी आएगा और हैरानी भी हो कटिहार के सदर अस्पताल में आपरेशन से पहले एक रोगी की पैथलोजी जाच कटिहार के सदर अस्पताल में ही की गई जिसके बाद उसका जाच रिपोर्ट भी सरकारी पैथलोजी ने रोगी को दिया जिसे लेकर रोगी के परिजनों ने आपरेशन के लिए डॉक्टरों से मिले पर डॉक्टरों ने आपरेशन करने से साफ साफ मना कर लिया क्योंकि पैथलोजी रिपोर्ट तो बन गई थी लेकिन उसकी जाच किस डॉक्टर ने की उसके हस्ताक्षर ही पैथलोजी रिपोर्ट में नहीं थे ये देख हमें भी आश्चर्ज हुआ तो पता चला यहां तो सब कुछ ऐसे ही चलता है नतीजन पूरी रात एक पैथलोजी जाच रिपोर्ट को लेकर अस्पताल के चक्कर काड़ता रहा लेकिन उसका कोई हल नहीं निकला सबसे का किसी ने बात में सुना मैंने इसका साहिन होना चाहिन के सवाल यह है कि बिना पैथलोजिस्ट के हस्ताक्षर के कैसे कटिहार के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल में जाच रिपोर्ट बना दी गई और जब ऐसा हो रहा था तो जिम्मेदार अधिकारी कहां थे और कहां हैं जो देश चंद्रियान मंगलियान और ना जाने क्या क्या बाते करता है उसी देश की ये भी एक हकीकत है कि अस्पतालों में इंजक्सन ना रहने की वज़े से एक बच्ची की मौत हो जाती है और पूरी बेवस्था चुप है खामोस है ये कैसा न्यू इंडिया और ये कैसा ठिक्के है बिहार जरा सोचिएगा विगास कुमार ओच है कटिहार मौत है